बहुत बहुत स्वागत है आपका। जैसा कि देख पा रहे हैं ANTONYM की वीडियो लेकर आ चुके हैं। जी हाँ, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ANTONYM आज फटाफट हम लोगों को करना है और देखना है कि कितने भाई ANTONYM की हम क्या सीखते हैं, नई नई ट्रिक सीखते हैं और कितने वर्ड याद करते हैं। देखिए, अगर आपको क्या करना है, अगर कुछ लोग कह रहे थे कि सर एक सीरीज से सारी वीडियोस को करिए, देखिए सीरीज से आपको जाना है, प्लेलिस्ट में जाइए, सब आपको सीरीज से मिल जाएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाइए, सबका सीरीज बना हुआ है। अगर आपको नाउन पढ़ना है तो नाउन का प्लेलिस्ट है, प्रोनाउन पढ़ना है तो प्रोनाउन का है, वर्ब का है तो वर्ब के सब प्लेलिस्ट है। आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, सारी चीजों के लिए व्यवस्था है। आप बस सिस्टम से पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। आप पढ़ेंगे तभी आप आगे बढ़ेंगे और तभी आपका सिलेक्शन होगा। तो चलिए, बहुत बढ़िया, ANTONYM पर हम आ चुके हैं और ANTONYM की बात करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले ANTONYM तो आपको पता ही होगा क्या होता है। चार वर्ड दिए होते हैं, चार वर्ड में क्या होता है, एक वर्ड ऊपर दिया होता है, उसका विपरीत जो टर्म होता है, जो विलोम टर्म होता है, उसी को आपको बताना होता है, यानी विच एक्सप्रेस अपोजिट मीनिंग। जो क्या करता है, एक्सप्रेस करता है, अपोजिट मीनिंग को एक्सप्रेस करता है, उसे बताना होता है। तो चलिए, बहुत बढ़िया, जैसा कि हमने पहले ही बता दिया, in the following question choose the word opposite in the meaning to the given word. In the following questions, जो नीचे के क्वेश्चन है उनमें आपको क्या करना है, उनमें आपको बताना है भाई opposite in the meaning given word, यानी आपको ANTONYM बताना है। और टर्म आ गया मेटिकुलस। अब ये टर्म आ गया, क्या आ गया, मेटिकुलस। और इधर देखो आपको कलश दिख रहा होगा, लेकिन ये कलश आपको तांबे का दिख रहा है, कॉपर का दिख रहा है, लेकिन यहां पर मिट्टी का कलश। यहां पर किसकी बात करेंगे हम, यहां पर जो बात करेंगे वो किसकी बात करेंगे, मिट्टी का कलश। और मिट्टी का अगर कलश है तो आपको ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है कि नहीं। देखिए लिखा भी हुआ है मिट्टी का कलश, मेटिकुलस, मिट्टी ये हो गई और का कलश, मिट्टी का कलश। तो आपको कहीं ना कहीं ज्यादा ध्यान देना है, मतलब you are to be careful. आपको क्या करना है, केयरफुल होना है। तो यही तो मतलब होता है मेटिकुलस का मतलब होता है केयरफुल, ज्यादा किसी पर ध्यान दो तो वो कहलाता है आपका मेटिकुलस, ठीक है। वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका कहलाता है मेटिकुलस। और फॉरगेटफुल तो आपको भाई पता होता है। फॉरगेटफुल बताओ मुझे क्या होता है। फॉरगेटफुल का मतलब होता है भाई क्या, जो भूल जाओ किसी चीज को। डिस्ट्रक्टिव, देखो दो वे होते हैं, एक होता है कंस्ट्रक्टिव और एक होता है डिस्ट्रक्टिव। तो कंस्ट्रक्टिव जो होता है वो बनाने वाला होता है और डिस्ट्रक्टिव जो होता है वो मिटाने वाला होता है। तो डिस्ट्रक्ट का मतलब क्या हो गया, मिटाने वाला, मतलब किसी चीज को रुइन करने वाला। केयरलेस, अब केयरफुल का अपोजिट क्या होगा, केयरलेस। तो मिट्टी का कलश है तो उसको ध्यान दो, और केयरलेस अपोजिट हो गया। और बताना क्या है हमें, जी हाँ हमें तो बताना है भाई अपोजिट। तो केयरलेस होगा कि केयरफुल होगा, जल्दी बताइए। Careless is a right answer. लेकिन फ्लैग्रेंट की मीनिंग कैसे ना बताएं, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मीनिंग है आपके लिए, फ्लैग्रेंट। अब देखो इसको कैसे याद रखोगे, ये हो गई फला, ठीक है, और ये हो गया घर।
फला घर में आंटी, फला का मतलब एक्स वाई जेड, किसी घर में आंटी। अब देखो किसी घर में अगर आंटी मिल गई, फला घर में आंटी मिल गई, तो पड़ोसी जो होते हैं, जो लोग क्या करते हैं, जो परपंच करते हैं, वो क्या करते हैं, फलाने घर में आंटी एकदम बेशरम है, निर्लज्ज है, कोई उनको क्या है, कोई वो नहीं है, हाया नहीं है, शर्म नहीं है, तो ब्रेजन हो गया इसका मतलब। फला घर में आंटी, तो फ्लैग्रेंट का मतलब क्या हो गया, फ्लैग्रेंट का मतलब ब्रेजन, शेमलेस, निर्लज्ज, मतलब जिसको कोई शेम ना हो वो कहलाता है फ्लैग्रेंट। तो दो टर्म यहां पर बहुत बढ़िया आपको मिले। सबसे पहला मिला मेटिकुलस, मिट्टी का कलश है तो ध्यान रखो, और दूसरा मिला फ्लैग्रेंट, फलानी घर में, फला घर में आंट, दूसरे मतलब फला मतलब किसी और के घर में क्या है आंट, तो बिल्कुल लोग कहेंगे उनके घर में कैसे चली गई है, बिल्कुल उनके क्या है, बिल्कुल उनके हाया शर्म नहीं है, तो ब्रेजन या शेमलेस हो जाएगा। यानी दो टर्म आपको याद हो गए। बहुत बढ़िया, इस घटना के सभी पात्र काल्पनिक है जैसा आप जानते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग। And the following question choose the word opposite in meaning to the given word. अब आप देखिए क्या गिवन है आपका, गिवन है in the following questions choose the word opposite in the meaning given word. ये आपका गिवन है। सबसे पहले वर्ड गिवन है आपका ज़ेनिथ। तो ज़ेनिथ का मतलब होता है भैया सबसे ऊपर। क्या होता है बताओ जल्दी, ज़ेनिथ का मतलब होता है सबसे ऊपर, सबसे पीक पर, ठीक है, चरम पर, ठीक है, हमेशा ज़ेनिथ पे रहो। तो जैनी थी कहां, जो जैनी थी वो कहां थी, हाईएस्ट पॉइंट पर थी। देखिए यहां पर क्या है, ये हो गई आपकी जैनी, और जैनी कहां थी, जैनी थी हाईएस्ट पॉइंट पर, तो इसका मतलब हो गया सबसे ऊपर। अब देखिए एक्मे भी आपका सबसे ऊपर होता है, क्लाइमेक्स भी वही होता है सबसे ऊपर, और क्राइसिस का मतलब होता है कि भाई क्या होता है, क्राइसिस का मतलब क्या होता है, टर्निंग पॉइंट होता है, जहां से चीजें खराब हो जाती हैं, चीजें और ज्यादा, जैसे अभी क्या है क्राइसिस चल रही है, क्या चल रही है, क्राइसिस चल रही है, बहुत ज्यादा भयावह स्थिति चल रही है, तो वो क्राइसिस हो गई आपकी, ठीक है। तो यहां पर देखिए क्लाइमेक्स हो गया, एक्मे हो गया, और नादिर, नादिर को कैसे याद रखोगे, नागिर, कैसे याद रखोगे, नागिर, जो गिरा है वो क्या गिरेगा भाई, जो यहां पर बेस पर है वो और कितना गिरेगा, नागिर, ठीक है। यूपी ट्रिपल SSC में ये क्वेश्चन आ चुका है नादिर आपका, ठीक है, यूपी ट्रिपल SSC नहीं, यूपी पीसीएल में आ चुका है ये, ठीक है, जो आपका उसका हुआ था आ, बिजली विभाग का जो पेपर हुआ था उसमें नादिर और जैनित दोनों आ चुके हैं, बहुत अच्छे से याद रखिएगा। नादिर का मतलब होता है ना गिर, क्या होता है, ना गिर। तो जो जैनित, जैनित का मतलब है अपेक्स पे, और नादिर का मतलब है जो भाई गिरे ना, तो मतलब सबसे नीचे है तभी तो नहीं गिरेगा, तो इसका मतलब हो गया यही आपका क्या हो गया, यही आपका अपोजिट हो गया। तो बात क्लियर हो गई, सबको क्लियर हो गई। नादिर का मतलब क्या हो गया, ना गिर, ठीक है, तो यही आपका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आपको क्या करना है, ऐसे आपको याद रखना है।
चलिए अगले पे बात करते हैं भाई, अगले टर्म पे हम बात करते हैं। अगला जो आपका टर्म है वो है ऑब्सक्योर। क्या दिया है? ऑब्सक्योर। तो ऑब्सक्योर का मतलब क्या होता है? अस्पष्ट होता है। क्या होता है? अस्पष्ट होता है। तो ऐसे याद कर लो, ओ बस कर, ठीक है, कोई है मार एकदम लिखे डाल रहा है, देखो ये राइटिंग है, ये राइटिंग हमने दिखा दी, तुमने कहा भैया बस कर, मैं नहीं समझ पाऊंगा, ठीक है, तो मतलब क्या है, ओ बस कर, तू क्या लिखता है, अनक्लियर लिखता है, अनसर्टेन लिखता है, मैं नहीं समझ पाऊंगा, तो ओ बस कर, अनक्लियर और अनसर्टेन इनका मतलब होता है। हिडन आपका क्या होता है, छिपा हुआ होता है। ऑब्वियस, अब देखो अब, क्या गिवन है आपका, वर्ड गिवन है ऑब्वियस। ऑब्वियस का मतलब हो गया आपका क्लियर, क्या हो गया, क्लियर, ठीक है, वो अनक्लियर था, ऑब्वियस ये क्या है, बिल्कुल सही बात है, क्लियर है बात, ठीक है। और कंसील का मतलब होता है क्या करना, कंसील, it was concealed मतलब क्या हुआ, ये भी आपका क्या था, हिडन था। और जीलस क्या होता है, जीलस का मतलब क्या होता है, ये तो भाई जील से बना है। जील का मतलब क्या होता है, जब आप क्या होते हैं, बहुत करेजियस होते हैं, जब बहुत बोल्ड होते हैं आप, तो वो आपका क्या हो गया, जील हो गया, ठीक है। तो ये आपका टर्म हो गया, यानी जो आपका होगा इसका ANTONYM, तो भैया हम बता दें इसका ANTONYM, ओ बस कर, तू साफ नहीं लिखता है तो साफ हो जाएगा, ऑब्वियस हो जाएगा इसका सही जवाब। बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं हम लोग और देखते हैं क्या होगा अगला क्वेश्चन। आगे ऑस्ट्रासाइज, शायद पहले भी हम बता चुके हैं, ठीक है। ऑस्ट्रासाइज देखिए, ओ एक्स्ट्रा साइज को हटाओ, क्या है, जो एक्स्ट्रा साइज हो गई है, ओ एक्स्ट्रा साइज को क्या करो, ओ एक्स्ट्रा साइज को हटाओ, मतलब इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया एक्सक्लूड करना, हटाना, इंक्लूड नहीं, एक्सक्लूड, हटाना, बैनिश, कीप आउट, किसी चीज को क्या करना, बाहर करना। अब देखो पहला टर्म हो गया आपका क्या, पैट्रोनाइज। पैट्रोनाइज का मतलब आपका क्या होता है, इसका मतलब होता है, पैट्रोनाइज का मतलब होता है टू सपोर्ट और किसी चीज के साथ चलना। एक्स्ट्रा साइज को हटाओ तो मतलब साथ ना चलो, और इसका मतलब क्या है, साथ चलो, तो यहां पर यही हो जाएगा patronise is the right answer for that. और शन, जैसे तुमने क्या किया, किसी लड़की से कहा सुन, तुमने किसी लड़की से क्या कहा, तुमने किसी लड़की से कहा क्या कहा, सुन, क्या कहा, सुन, उसने कहा भग, ठीक, तो इसका मतलब होता है अवॉइड करना, ठीक है, वही वही आपका क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया अवॉइड करना। डिस्कार्ड, बिल्कुल सही, डिस्कार्ड का मतलब भी क्या होता है, किसी चीज को टालना, ठीक है, जैसे आप कंप्यूटर में सेटिंग करते हो तो डिस्कार्ड द प्रीवियस वन बोलता है वो, ठीक है, तो हटाना हो गया इसका मतलब। और क्रूसीफाई, अब क्रूसीफाई आप याद कर लो, जब आपके कौन थे, आपने देखा होगा कि आप ने देखा होगा कि बाइबल में आपने देखा होगा क्राइस्ट को ऐसे क्या करते, सूली पे ऐसे चढ़ाते, तो जो नेल लगाते हैं ना, वो आपका क्या होता है, नेल टू क्रॉस, जो आप क्या करते हैं, जो सूली पे किसी को चढ़ाते हैं और उनमें जो कील लगाते हैं वो कहलाता है क्रूसीफाई, ठीक है। तो nail to a cross, cross में क्या करना, नेल लगाना यानी कील लगाना, ये होता है आपका क्रूसीफाई। सीधे कह सकते हैं किसी को क्या करना, किसी को आ, हाँ किसी को बलि देना, ऐसे कह सकते हैं, मोटिफाई इस सेंस में बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फिर से फाइव नंबर का क्वेश्चन देखते हैं क्या है, क्या सीखेंगे हम लोग। कंटेम्पलेटिव आ गया, बड़ा बढ़िया टर्म है कंटेम्पलेटिव, कंटाप बहुत बढ़िया है, ठीक है। कंटेम्पलेटिव, कंटाप से नहीं बनाएंगे इसको, किसी और से बनाएंगे, ठीक है। अब देखिए इसको याद करने का आसान तरीका, कौन से टेम्पल में आती है, ठीक है, कैसे याद करोगे, कौन से टेम्पल में आती वे, आती वे थोड़ा यहाँ पे क्या लगा दिया, यहाँ पे थोड़ा सा लगा दिया पंजाबी, ठीक है, कौन से टेम्पल में आती हुए। अब भाई ये तो तुमको सोचना पड़ेगा कि वो कौन से टेम्पल में क्या करती, कौन से टेम्पल में आती है, ठीक है, कौन से टेम्पल में आती है, तो ये तो आपको क्या करना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। तो थॉटफुल और meditative, these are two terms, ये आपके होते कंटेम्पलेटिव, ठीक है, यानी किसी चीज के बारे में क्या करना, मनन करना या सोचना। विस्टफुल तो विशफुल, ऐसे याद कर लो, विस्टफुल विशफुल मतलब किसी चीज की इच्छा से रिलेटेड है ये। अनरिफ्लेक्टिव, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, इधर से मैसेज पे मैसेज भेज रहे हो, उधर से जवाब ही नहीं आ रहा। अनरिफ्लेक्टिव मतलब कोई सोच ही नहीं है तुम्हारे बारे में। और कंटेम्पलेटिव का मतलब है कौन से टेम्पल में आती हुई, मतलब आपको इसके बारे में सोचना है। और इसका मतलब हो गया नहीं आती, मतलब <laughs> सॉरी यहां पर इसका मतलब हो गया कि कोई मैसेज पे मैसेज भेजा जा रहा है लेकिन उधर से कोई जवाब ही नहीं आ रहा है, तो ये हो गया अनरिफ्लेक्टिव, इसका क्या हो गया, इसका ANTONYM हो गया। और नम्ड आपका क्या मतलब होता है, नम का मतलब होता है कि भाई अवे फ्रॉम द फीलिंग, ठीक है, डिप्राइव ऑफ फीलिंग मतलब कुछ बचा ही नहीं, एकदम क्या हो गया, एकदम डल हो गया, डिप्राइव ऑफ फीलिंग हो गई, कुछ बचा ही नहीं। और अराउज्ड का मतलब होता है स्टिमुलेटेड, मतलब क्या, किसी चीज का बहुत ज्यादा क्या हो जाना, स्टिमुलेशन, अराउज, उठ जाना, आना, ठीक है, वो हो गया आपका, वो हो गया अराउज, स्टिमुलेशन ऑफ फीलिंग भी हो सकता है ये, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं, हम आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन में। तो यहां पर अनरिफ्लेक्टिव द राइट आंसर, कौन से टेम्पल में आती है, इस बात को थॉटफुल मतलब सोचना पड़ेगा, मनन करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए अगला, देखिए अगला वर्ड है आपका रेलिंक्विश। क्या है, रेलिंक्विश। अब रेलिंक्विश है आपका टर्म। अब देखो आजकल चल रहा है कोरोना, क्या चल रहा है बोलो, कोरोना। तो भाई तुमको नहीं है रोना। तो जब कोरोना चल रहा है तो रेल की इंक्वायरी, रेल की इंक्वायरी की क्या करो, रेल की इंक्वायरी की विश छोड़ दो। रेल ये हो गया रेल, ये हो गया इंक्वायरी, ये हो गया विश। रेल की इंक्वायरी की विश क्या करो भाई, छोड़ दो रेल की इंक्वायरी। तो इसका मतलब होता है छोड़ देना, रिनाउंस करना, गिव अप करना। और रैलिश क्या होता है, रैलिश क्या, लो क्या स्वाद, ठीक, रे ये आपका क्या है, लो स्वाद, ये होता है रैलिश, स्वाद लेना होता है इसका मतलब। कंटिन्यू मतलब आपका क्या है, कोई चीज लगातार चल रही है। और वैनिश तो भाई क्या हो गया, वैनिश का मतलब तो एकदम हटाना हो गया, गायब होना हो गया, फेडिंग अवे हो गया। और क्वेंच का मतलब होता है सेटिस्फाई। क्वेंच का मतलब क्या होता है? सेटिस्फाई। क्वेंच द थर्स्ट, अपनी प्यास बुझाओ, क्वेंच द थर्स्ट होता है, ठीक है। तो ये आपका जो टर्म हुआ ये कंटिन्यू हो जाएगा, उसका मतलब त्यागना, इसका मतलब जारी रखना। तो इसका जो ANTONYM हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? Continue the right answer for the same. चलिए आगे चलते हैं और बात करते क्या होगा सही जवाब। आगे के क्वेश्चन में देखते हैं कि भाई क्या कैसे होगा। अब देखिए यहाँ पे होमोफोन्स आ गए। होमोफोन्स जनरली एक दो एग्जाम में भी आए हैं, तो हमने सोचा कि होमोफोन्स मीनिंग्स है तो सारी मीनिंग्स आपको क्या की जाए, बता दी जाए। तो देखो my favourite peach pie, peach pie is a dish, ये आपकी डिश है with vanilla ice cream and we have two term, और एक है आपका डेजर्ट। डेजर्ट यानी ये होमोफोन्स हैं, दोनों के जो साउंड है वो बराबर आती, एक जैसी आती। तो अब बताओ कौन सा लगो, पहले बता दे D E S E R T, इसका मतलब होता है बंजर, एरिड लैंड। ये आपका क्या कहलाता है, ये आपका क्या है, ये आपका क्या हो गया, एरिड लैंड हो गया, मतलब बंजर हो गया जहां पे कुछ भी नहीं होता। और D E double S E R T, एक और एस लग गया, ऐसे याद कर लो, एक एस लग गया मतलब स्वीट आ गया, दो एस से स्वीट है, ठीक है, और एक एस से कैसे स्वीट है, बंजर है। दो एस से क्या है, दो एस से क्या है, स्वीट है, और एक एस से क्या है, एक एस से, वैसे ही वी का ऐसे याद कर लो। देखो डब्ल्यू ई ए के ये है, तो ये है कमजोर, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, कमजोर। और डब्ल्यू डबल ई की ये आपका क्या है, ये है सप्ताह, ठीक है। जिसके पास दो एनर्जी है वो कमजोर कैसे हो सकता है, ऐसे याद कर लो, जिसके पास दो एनर्जी है, दो एनर्जी है तो वो कमजोर कैसे है। अक्सर लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है when they write, when they write the particular spelling, they feel problem, what happens, they do not write correctly, sometime they make mistake, they commit mistake. So in this manner you will have to go through and then you can write the correct meaning. D E S E R T is given here. तो D E S E R T एक स्वीट है तो भाई वो तो मीठा नहीं होगा ना, और यहाँ पे दो स्वीट है तो ये जाहिर सी बात है क्या होगा, मीठा होगा। तो D E double S E R T मीठा है, D E S E R T बंजर है, ठीक है। डब्ल्यू ई ए के कमजोर है और ये आपका सप्ताह है, दो एनर्जी टॉनिक है तो कमजोर नहीं हो सकता, ठीक है। अगला देखिए नेक्स्ट, तो यहां पर जो आंसर आएगा, आइसक्रीम की बात है, खाने वाली बात है, तो खाने वाले को लगा दो, आंसर हो जाएगा D E double S E R T is the correct answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और जानते हैं भाई अगले क्वेश्चन में क्या होगा सही जवाब। तो चलिए देख लेते हैं। Do you think I should run for seat on the city council and council. पहले देखते हैं, अगर आपका C O U N S E L दिया है तो इसका मतलब जो एडवाइस देते हैं, ठीक है, जो एडवाइस देते हैं, काउंसलर इसी से बना हुआ है, जो बैठ के आपको सलाह देते हैं। और काउंसिल क्या होता है, जो लोकल अथॉरिटी होता है, जैसे म्यूनिसिपल में, वो बोले जाते हैं काउंसिल। क्या बोले जाते हैं, जो अथॉरिटी होता है उसे बोलते हैं काउंसिल, और इसे से काउंसलर बना हुआ है, काउंसिलर, ठीक है। तो काउंसिल, अब भाई यहां पर सीट किसकी है, सिटी की सीट की बात है, तो C O U N C I L is the right answer, ठीक है।
एस आपका दिया है, एस दिया है तो आपका क्या हो गया, ये आपका एडवाइस वाला हो गया। क्या हो गया, एस ई। देखो एडवाइस की स्पेलिंग क्या होती है, ऐसे याद कर लो, A D V I S E, होती कि नहीं होती, जल्दी से बताओ, होती है। तो एस ई जिसमें आए वो सलाह देना है, जिसमें एस ई आए वो क्या है, सलाह देना। और सी I L तो बस जब एस ई सलाह देने वाला है तो सी I L कौन है, अथॉरिटी वाला है। ऐसे याद करोगे जिंदगी में तुम्हारे बाहर आएगी और कभी भी आप इंग्लिश को भूलोगे नहीं। अब देखिए प्लेलिस्ट में जो लोग पहले नहीं देख पाए वो कैप्स का सेशन वो प्लेलिस्ट में जाकर देख लेंगे, देखेंगे जरूर, पढ़ाई जरूर करिएगा, पढ़ाई के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं करिएगा, ठीक है। तो the amount for the carpet was the price. अब देखिए पी आर आई सी दिया, जिसका मतलब क्या होता है, जिसका मतलब पैसा, ठीक है। अब यहां पर एफ ए आई आर दिया, एफ ए आर ई दिया है, ठीक है। अब आपका क्या दे दिया गया, एक दे दिया गया एफ ए आई आर और एक हो गया, तो एफ ए आई आर का मतलब क्या हो गया, क्लियर, बस सही पैसा, ठीक है। और एफ ए आर ई का मतलब क्या हो गया, किराया हो गया, जो हम लोग किराया देते, ठीक है। तो यहां पर प्राइस की बात है तो एफ ए आई आर लगा दो, ठीक है। प्राइस भी दिया है तो नहीं तो एफ ए आर ई नहीं हो सकता क्योंकि प्राइस दिया है, ठीक है। तो इसलिए F A I R, the amount for the carpet was a fair price, मतलब सही था, जो जो पैसा था वो कारपेट का सही था। This is the of new art museum, ये दिया गया। आप देखो एस आई जी एस टी पहले देख लो, साइट, ये तो आपका क्या होता है, एबिलिटी टू सी होता है, मतलब किसी चीज को देखने की क्षमता होती है, साइट। और सी I T ये आपका क्या होता है, ये किसी चीज को रिफर किया जाता है, ठीक है, किसी चीज को क्या किया जाता है, रिफर किया जाता है यहां से वहां, ठीक है, वो साइट कहलाता है। और एस आई टी क्या होता है, जगह होती है, कहते हैं ये साइट बहुत बढ़िया थी। तो आंसर होगा आपका कौन सा, एस आई टी ई, क्योंकि बात कर रहा है जगह की बात कर रहा है। एस आई जी एस टी क्या होता है, ये आपकी एबिलिटी टू सी हो गई, साइट। सी I T E आपका क्या हो गया, सी I T E हो गया रिफर टू, किसी चीज को हम रेफर जब करते हैं तो वो हो गया साइट, ठीक है, this was cited by फलाने, ठीक है। अब देखो एस आई टी ई जो हो गया इसका मतलब हो गई प्लेस, और यहां पर प्लेस की बात है तो क्या होगा, S I T is the right answer, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए, अगले टर्म की हम लोग बात करते हैं और बात करते हैं तो अगले क्वेश्चन को भी हम लोग देख लेते हैं क्या है अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है come the park later this evening to see the sunset. अब देखिए ये क्वेश्चन दिया, सनसेट के पहले दा लगाया, बहुत अच्छी बात करी, ठीक है, ग्रामर का सम्मान रखा, ठीक है। अब देखो बी यू वाई, बाई का मतलब होता है, बी यू वाई का मतलब होता है खरीदना, किसी चीज को क्या करना, खरीदना। आजकल बहुत सब्जियां खरीद रहे होगे सुबह से शाम ना, क्योंकि लॉकडाउन है, बाहर जा नहीं पा रहे हो, तो you by the vegetables, ठीक है।
अब बी वाई ई बाई क्या होता है? रोज बाय बोलकर क्या करते हो? सोते हो, बाय, फेयरवेल, ठीक है, विदा करते हो। और बी वाई प्रेपोजिशन है तो प्रेपोजिशन है तो यहाँ पे प्रेपोजिशन क्योंकि फ्रेजल वर्ब होगी, पास होगा इसका मतलब, तो कम बाय द पार्क यही आपका सही आंसर हो जाएगा, कम बाय, क्योंकि बी यू वाई खरीदना है नहीं पार्क को, ठीक है, बी वाई अलविदा करना नहीं है, तो कम भी लगा है तो फ्रेजल वर्ब बना दो कम बाई पास, ठीक है, मतलब पार्क के पास आओ इस इवनिंग देखने के लिए, क्या, सनसेट को देखने के लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते, she had to buy off shoes to match her dress. अब देखिए ये दिया गया, तो पेयर तो आपको पता है जोड़ी होता है, पियर आपका एक फल होता है नाशपाती, ठीक है, पियर का मतलब क्या होता है? नाशपाती होता है। और पी ए आर ई का मतलब होता है किसी चीज को रिड्यूस करना, कम करना। तो यहां पर जो आंसर होगा दैट विल बी यहां पर हो जाएगा, क्योंकि वो जूते की क्या करेगा, एक जोड़ी खरीदेगा। अच्छा जल्दी से बताओ, अब पेयर ऑफ जो शूज है ये आपका सिंगुलर है कि प्लूरल? जल्दी से आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि अब पेयर ऑफ जो शूज है वो आपका क्या है, वो आपका सिंगुलर है कि प्लूरल है, ठीक है, आपको बताना है वो a pair of shoes that is singular और plural. Let's see how many person do they give the correct answer. You to tell a pair of shoes is a singular or plural. Let's see who tells. तो पेयर का मतलब क्या हो गया? जोड़ी। पियर का मतलब हो गया फल, नाशपाती, एंड पेयर का मतलब हो गया रिड्यूस, किसी चीज को क्या करना, कम करना, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर फिर से बढ़ते हैं और जानते हैं क्या है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है the school asked all faculty members to attend a meeting. अब देखो तो जाहिर सी बात है स्कूल की बात है तो प्रिंसिपल की स्पेलिंग पी ए एल होती है, ठीक है, प्रिंसिपल की स्पेलिंग क्या होती है? पी ए एल, ठीक है। और पी एल ई क्या होते हैं? ये आपके क्या होते हैं? ये आपके डॉक्ट्रिन होते हैं, आपके सिद्धांत होते हैं, ठीक है, आपके क्या होते हैं? ये डॉक्ट्रिन होते हैं, थॉट्स होते हैं। प्रिंस पी एल ई आपका क्या होता है? सिद्धांत होता है। और पी एल ए आप पी ए एल क्या होता है? पायल आपका प्रिंसिपल जो होगा वो आपका क्या होगा, जो अधिकारी होता है स्कूल का, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, प्रिंसिपल हो गया। हाँ, जैसे आपने सुना होगा हेड प्रिंसिपल, ठीक है, या आपने सुना होगा कि मैम प्रिंसिपल मैम, ठीक है, तो ये आपके पीएएल होते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, कैसे याद रखोगे? पीएएल, पैल का मतलब साथी होता है, तो वो स्कूल में क्या है, सब साथियों के साथ भाई घूमते रहते हैं, तो पीएएल ये होता है। और पीएलई क्या होता है, आपका सिद्धांत होता है, ठीक है। तो ऐसे याद रखोगे बस, बहुत बढ़िया। इसी तरीके पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। कोई एग्जाम आएगा तो डट कर उसका क्या करना है, सामना करना है, डरना नहीं, क्योंकि डर के आगे जीत है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।